स्वागत है आपका poshan tracker helpline में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि poshan tracker में आपको जीरो से छः माह के बच्चों का new registration किस तरह से करना है। यदि आपकी गर्भवती महिला धात्री बन चुकी है, आपने उसका registration धात्री महिला में कर दी, लेकिन आपको उसी महिला का बच्चे के रूप में जीरो से छः माह में भी registration करना होता है। तो चलिए इस टॉपिक पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बगल में बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको poshan tracker की इसी प्रकार की नई नई जानकारियों का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको यहाँ पे जीरो से छः माह के फोल्डर को ओपन कर लेना है। आप इस ओपन कीजिएगा एंड उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरह का पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे new registration का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आपको नया पंजीकरण करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज खुल के आएगा। तो आपको ये सारी डिटेल्स पढ़ लेनी है एंड उसके बाद इसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस फॉर्म में भरना है। उनकी उसके बाद आपको इस फॉर्म को सबमिट करना है। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पे पहले बच्चे का नाम डालना है। यहाँ पे बच्चे का आप वास्तविक नाम डालेंगे जो भी बच्चे के आधार में। यदि बच्चे का आधार नहीं बना है तो आप यहाँ पे अपना वैसे ही नाम डाल सकते हैं जो उसका वास्तविक नाम है। एंड उसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है आपको नेम इन your language. इसका मतलब आपको अपनी भाषा में आप यहाँ पे बच्चे का नाम डाल सकते, जो भी आपकी भाषा है, जैसे मराठी, बांग्ला, तेलुगु, हिंदी से हटके, हिंदी और इंग्लिश से हटके आप अलग लैंग्वेज में कोई यहाँ पे नेम डालना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, और नहीं डालना चाहते हैं तो आप इस कॉलम को छोड़ भी सकते हैं और जो आपने ऊपर नेम डाला है उसी को भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। एंड उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको डालनी है बच्चे की आधार संख्या। बच्चे के आधार संख्या यदि आधार नहीं बना है तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ नीचे ऑप्शन दिया गया है क्या बच्चे के पास आधार है। यहाँ पे आपको ऑलरेडी पहले से ही नहीं का ऑप्शन शो करेगा। यदि आपको बच्चे का आधार बना है तो आपको आधार संख्या यहाँ पे डालनी है और उसके उपरांत यहाँ नीचे वाला ऑप्शन जो दिया गया है उसमें कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। एंड यदि जब बच्चे का आधार नहीं बना है तो तब आप यहाँ पे बच्चे के पास आधार नहीं है तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पे हाँ करना है। तो यहाँ पे अभी बच्चे का आधार नहीं बना हुआ है तो इसलिए मैं यहाँ पे हाँ पे क्लिक करूँगी। तो जैसे आप हाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका ये कॉलम बंद हो जाएगा, फिर आप इस कॉलम को नहीं ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आधार संख्या नहीं मांगेगा। तो अब इसके बाद जैसे आप यहाँ पे बच्चे के पास आधार नहीं है इस कॉलम को यहाँ पे हाँ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे माता की आधार संख्या मांगेगी। यहाँ पे आपको माता या पिता दोनों में से एक के आधार से बच्चे को ऑनलाइन registration कर लेना है। तो यहाँ पे अभी हम बच्चे को माता के आधार से वेरीफाई करेंगे, उसी के आधार से हम उसका new registration poshan tracker में करेंगे। यहाँ पे माता के आधार संख्या डाल लेनी है उसके बाद एंड उसके बाद यहाँ पे माँ की डेट ऑफ बर्थ डालनी है। जो भी माता के आधार के बेस में जो भी जन्मतिथि है तो वहाँ पे आपको सही सही आधार के बेस पे ही डालनी है यहाँ पे। और उसके बाद माता के पास आधार नहीं है तो यहाँ पे ऊपर आपने माँ के आधार संख्या डाली है तो आप इस वाले कॉलम को कुछ भी नहीं करेंगे। यदि माँ के पास भी आधार संख्या नहीं होती तो ऐसी स्थिति में आप यहाँ पे हाँ पे क्लिक करते तो उसके उपरांत आपको एक नया ऑप्शन दिया जाता है जो पिता वाला ऑप्शन या कोई अभिभावक का ऑप्शन दिया जाता है। एंड उसके बाद आपको बच्चे की जन्मतिथि डाल लेनी है। यहाँ पे आप बच्चे की जन्मतिथि डाल लीजिएगा। एंड उसके बाद आपको डालना है यहाँ पे लिंग, जो भी आपका मेल फीमेल है तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद आपको पिता या अभिभावक का नाम, जो भी उनके यदि फादर हैं तो आप फादर का यहाँ पे नेम डालेंगे। फादर नहीं होने की स्थिति में आप यहाँ पे कोई भी अभिभावक का, उनकी फैमिली मेम्बर का यहाँ पे नेम डाल लेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे माता का नाम डाल, माता का नाम यहाँ पे आपको आधार के बेस पे ही सेम कैपिटल स्मॉल जो भी स्पेलिंग लिखी होगी आप उसी को डालेंगे। यहाँ पे आपको एक बात विशेष ध्यान रखना है कि जिस भी लाभार्थी का आप यहाँ पे आधार नंबर डालते हैं तो उसका नाम और डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे डिटेल सेम आधार के बेस पे डाल लेनी है। अभी हमने यहाँ पे ऊपर माता के आधार से वेरीफाई करना है तो इसलिए हमने माँ के आधार संख्या डाली है, तो हम यहाँ पे माँ के नेम को आधार के बेस पे ही सही से चेक करके यहाँ पे डाल लेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको डालना है मोबाइल नंबर। आप किसी का भी मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल सकते हैं, माता पिता। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे वर्ग डालना है, यानी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। कैटेगरी को सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिया गया है चुने, तो आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। जैसे आपने इसे क्लिक किया तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करनी है अपनी कैटेगरी, तो यहाँ से आप अपनी कैटेगरी को टच कर लीजिएगा। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको डाल लेना है क्या आप धार्मिक अल्पसंख्यक, यदि आप इस कैटेगरी में आते हैं तो आपको हाँ करना है, अन्यथा आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं कीजिएगा। एंड इसके बाद आपको बच्चे के जन्म के समय उसका वज़न कितना था तो उसको यहाँ पे डाल लेना है। उसके बाद यहाँ पे बच्चे की हाइट को भरना है और फिर आप यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए हम बच्चे की सारी डिटेल को भर लेते हैं एंड उसके बाद फॉर्म को सबमिट करेंगे। तो यहाँ पे हमने अच्छे से इस फॉर्म को भर लिया है। तो अब हम यहाँ पे आपको नीचे सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ से आप इस फॉर्म को सबमिट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से आपका फॉर्म सक्सेस हो जाएगा, सक्सेसफुल हो जाएगा। एंड उसके बाद आपको जाना है अपने होम पेज पे। यहाँ पे आपको होम पेज पे जाने के लिए नीचे गो टू होम का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप अपनी होम पेज पे सीधे जा सकते हैं। और उसके बाद आप अपने होम पेज पे आके अपना सेकंड कार्य भी यहाँ पे कर लेंगे, जो आपको करना है बच्चे का आधार वेरीफाई। जैसे आप किसी भी लाभार्थी का नया रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आपको तुरंत उसके बाद उसका आधार भी वेरीफाई कर लेना होता है। तो आपको फिर से बेनिफिशियरी पे जाना है।
एंड सबसे पहले यहाँ पे आपको लाभार्थी को चेक कर लेना है कि क्या आपका लाभार्थी यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी हमारा ज़ीरो से छः माह का फोल्डर है, इसमें हमारा एक भी लाभार्थी ऐड नहीं था। हमने अभी इसको यहाँ पे एक बच्चे का नया रजिस्ट्रेशन कर लिया है। तो यहाँ पे अभी बाहर पे आप संख्या देख रहे होंगे, आपको एक भी संख्या नहीं शो कर रही है, कर रही होगी। तो अंदर जाके आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो आप इस फोल्डर को ओपन कीजिएगा। ओपन करने के बाद यदि आपका लाभार्थी शो नहीं हो रहा है तो आपको कुछ देर तक वेट करना है। वेट करने के बाद आपका यहाँ पे लाभार्थी शो हो जाएगा। यदि फिर भी आपका लाभार्थी शो नहीं हो रहा है तो आपको ऊपर यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आप इस ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा। कुछ देर बाद आपका लाभार्थी शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हमने एक लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन कर लिया है। आपको ये लाभार्थी अनवेरीफाइड दिखाई दे रहा होगा, आपको इसे वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पे बच्चे के नेम के ऊपर क्लिक करना होगा। आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इस तरह का पेज खुल के आएगा। तो सबसे ऊपर आपको जो ये ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे सत्यापित यानी वेरीफाई करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। तो ये आपका मोबाइल नंबर है, तो आपको मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई कर लेना है। एंड उसके बाद नीचे वाला ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आधार, यहाँ पे आपको आधार की संख्या शो करेगी, तो आपको इसको चेक भी कर लेना है। एंड उसके बाद आगे आपको ऐड चाइल्ड आधार, जब आपका बच्चे का आधार बन जाएगा तो आप यहाँ से बच्चे का आधार को भी यहाँ पर ऐड करके उसे भी वेरीफाई कर सकते हैं। लेकिन अभी हमने यहाँ पे माता के आधार से बच्चे को वेरीफाई करना है, तो यहाँ पे हम माँ का आपको यहाँ पे आधार संख्या शो कर रही होगी। एंड उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप इस वेरीफाई का ऑप्शन को क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह का पेज खुल के आएगा। यहाँ पे आपको आपने रजिस्ट्रेशन करते समय जिस भी लाभार्थी का आधार डाला होगा, माता पिता या भी सदस्य या फिर बच्चे का आधार, तो जिस भी लाभार्थी का आपने यहाँ पे आधार डाला है तो उसकी नाम की स्पेलिंग और यहाँ पे आधार संख्या और जन्मतिथि शो करेगी। तो आपको उसको आधार के बेस पे एक बार चेक कर लेना है। यदि आपकी वो डिटेल सही है तो आपको यहाँ पे फॉर्म सबमिट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा आधार वेरीफाई हो चुका है, क्योंकि हमारी जो डिटेल थी हमने आधार के बेस पे सही डाली थी, तो सही डालने के उपरांत हमारी आधार सक्सेसफुल हो गई है। तो आप देख सकते हैं आधार वेरीफाई हो गया है। एंड उसके बाद आप अपनी होम पेज पे जा सकते हैं। यहाँ से आपको होम पेज पे जाने के लिए ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप होम पेज पे जा सकते हैं। और हम फिर से अपने होम पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको आधार वेरीफाई और न्यू रजिस्ट्रेशन तो आपने कर लिया है। अब यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर को भी वेरीफाई कर लें। ऊपर आपको मोबाइल नंबर शो करेगा और उसके आगे आपको वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप इसे क्लिक कीजिएगा।
एंड उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया जाएगा। यदि आप इस मोबाइल नंबर में कोई करेक्शन करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जैसे आप अपना मोबाइल नंबर डाल लेंगे तो उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे सबमिट करना है। आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे। जैसे आप इस ऑप्शन को क्लिक करेंगे आपकी जो ओटीपी है वो इस मोबाइल नंबर पे जाएगी, तो आप उस ओटीपी को यहाँ पे डाल लेंगे एंड उसके बाद नीचे यहाँ से फॉर्म को सबमिट कर तो इस तरह से आपका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई हो जाएगा, जिससे आपको टीएचआर में जैसे आप अपने टीएचआर वितरण करते हैं तो पोषण ट्रैकर में उस लाभार्थी को टीएचआर वितरण दिखाते हैं तो आपके इस मोबाइल नंबर से उनके पास मैसेज चले जाएगा कि आपने टीएचआर वितरण कर दिया है। तो ये था हमारा आज का न्यू रजिस्ट्रेशन का वीडियो। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने स्टाफ में सभी आंगनबाड़ी वर्कर। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको पोषण ट्रैकर नई नई जानकारियों का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगा। और पोषण ट्रैकर से कोई भी समस्या है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।